Hello dear, welcome back to my channel. बच्चों, क्लास सेवेंथ की एक्सरसाइज करेंगे, क्लास सेवेंथ लेसन 17, और ये लास्ट लेसन है। ओके बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर ए है, what is the poem about? कविता किस बारे में है? तो इसका आंसर है, the poem is about the poet's love for nature and all things around him. मतलब ये कविता कवि के प्रकृति और उसके आसपास की सभी चीज़ों के प्रति प्रेम के बारे में है। ओके बच्चों, question number B, how does the poet express his love for nature in the first stanza? मतलब ये फर्स्ट स्टेंजा में कवि प्रकृति के प्रति अपने प्रेम को किस प्रकार व्यक्त करता है? तो इसका आंसर है, the poet says that he loves the sounds produced by birds and the sounds made by puppies early in the morning just after they are born. मतलब ये कवि कहता है कि वह पक्षियों द्वारा उत्पन्न ध्वनि और पिल्लों द्वारा सुबह सुबह उनके जन्म के तुरंत बाद की की गई ध्वनियों से प्यार करता है। ओके बच्चों, इसका मतलब ये। Question number C, question number C में पूछा है, which shade does the poet love during rain? वर्षा के दौरान कवि को कौन सी छाया प्रिय है या पसंद है? तो answer, the poet loves all the shade of the grey during the rain. वर्षा के दौरान कवि को सभी भूरे रंग की पसंद हैं, भूरे रंग की छाया पसंद है। ओके बच्चों, नेक्स्ट है question number D, what are the things that the poet loves at night? कवि को रात में कौन सी चीजें पसंद हैं? तो इसका answer, the poet the poet loves the sounds made by crickets and other creatures and that are active during the night. इस क्रिकेट्स का मतलब होता है झींगुर। ओके बच्चों, क्रीचर्स यानी कि प्राणी। तो इसका मतलब ये कवि झींगुरों और अन्य प्राणियों द्वारा की गई ध्वनि से प्यार करता है जो रात के दौरान एक्टिव होते हैं, जो रात के समय बोलते हैं, चहकते हैं, जैसे कि झींगुर। ओके बच्चों, नेक्स्ट है question number E. Question number E, list the things whose sounds are enjoyed by the poet. उस वस्तु की सूची बनाइए जिसकी ध्वनि कवि को अच्छी लगती है। ओके, तो आंसर है इसका the poet likes the sound of. कवि को ध्वनि जो पसंद है उसकी लिस्ट ये है। तो लिस्ट है, आप ज़रूर अपने कॉपी में लिख लेना। ओके बच्चों, क्वेश्चन आंसर। तो फर्स्ट है puppies after they are born, मतलब ये पिल्ले द्वारा होने के बाद की क्या आवाज़। Second, wind blowing through trees, पेड़ों के द्वारा बहती हवा। Third, waves upon the sand, रेत पर लहरें उड़ती हुई। जो जब हवा चलती है ना गर्मी में तो रेत पर हवा उड़, रेत पर थोड़ी सी हल्की हल्की रेत उड़ता है, तो वो। Four number, crickets and other night creatures, झींगुर और अन्य रात वाले जीव। ओके बच्चों, नेक्स्ट है question number F, whom does the poet thank when he lay down to sleep. जब कभी सोने के लिए लेटता है तो वह किसे धन्यवाद देता है? तो answer, the poet thanks the Lord when he lay down to sleep. जब कभी सोने के लिए लेटता है तो प्रभु को धन्यवाद देता है, यानी कि भगवान को धन्यवाद करता है। ओके बच्चों, नेक्स्ट है बर्ड पावर। बर्ड पावर में पूछा है read the poem carefully and match the sense in column A with the connecting function और एक्टिविटी इन कॉलम बी। ओके बच्चों, तो ए और बी, तो ए में लिखा है साइट यानी कि दृश्य यानी नज़र, तो इसको मिला देंगे इससे beauty of bright and sunny day, तो ये आप अपनी बुक में जरूर मिला लेना। ओके बच्चों, सेकंड स्मेल यानी कि महक, सुगंध, गंध, तो इसको मिलाएंगे fragrance of flower. Third number taste, इसको मिलाएंगे sweetness of honey. Four number touch, इसको मिलाएंगे smoothness of sea shell. Five number hear, इसको मिलाएंगे साउंड ऑफ पपीज। तो ये आपकी एक्सरसाइज हो गई बच्चों। नेक्स्ट एक्टिविटी, तो एक्टिविटी आपको स्कूल में करना है। ओके बच्चों, मैडम से कहना कि एक्टिविटी करवाएं। बच्चों आपकी एक्सरसाइज फिनिश हुई। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, थैंक यू।